वेलकम तू अबीसी केंपस आज हम कमपनी लौ में एक प्रैक्टिस कॉस्टन डिसकस कर रहे हैं जिसका टाइटल है पैरडाइस लिमिटेड क्वेस्टन यह है कि पैरडाइस लिमिटेड अपॉन पासिंगा स्पैशल रेजलूशन अन अगस्ट 20 मेड अमेंडमेंट्मेंट्स in its articles of association affecting substantial rights associated with class B shares of the company तो class B के rights affect हो रहे हैं few aggrieved shareholders जिने यानि उससे फर्क पढ़ रहा था जिने शिकायत थीस पर resolution पे having objection on the special resolution intent to file an application in the court court में जाने का उन्होंने फैसला किया है for the cancellation of above resolution तो यह situation है इसमें हमसे क्या पूछा जा रहा है इसमें पहली बात तो यह पूछी जा रही है कि variation of shareholder rights से क्या मुराद है दूसरी बात है कि वो कौन सी conditions है जो aggrieved shareholders को पूरी करनी होंगी ताके वो court में application दे सकें तीसरा यह कि court कौन से facts को consider करेगी अपना फैसला देने के लिए कि वो resolution को cancel करेंगे या नहीं करेंगे court तो उसका फैसला वो किन factors पर कर रहे होंगे तो पहले point की तरफ चलते हैं कि variation of shareholder rights का मतलब क्या होता है तो variation of shareholder rights में abrogation, revocation और enhancement of rights of shareholder शामिल है abrogation का मतलब भी एक किसम का cancellation होता है या non-existent बनाना कि rights को बिल्कुल खतम कर देना या revocation ये कि कुछ rights दिये वहते हैं उनको cancel करना या even enhance किया जा रहे हैं को rights तो वो भी variation के अंदर ही शामिल होते हैं तो ये meaning जो हैं वो section 59 में ये तीन चीज़ें जो है लिखें हैं कि variation का मतलब ये होगा अच्छा अब part B की तरफ चलते हैं conditions which the aggrieved shareholder will have to comply with to be eligible for filing an application दखो तो बिल्कुल सही इनका फैसला है कि ये court में जा सकते हैं लेकिन उसके लिए जो दो conditions पूरी करनी हैं वो एक condition तो ये है कि इन लोगों के पास जो affected class है that is class B class B shares का at least 10% shares होने चाहिए यानि 10% और more और दूसरा ये कि जो special resolution पास हुई है उसके पास होने कि 30 days के अंदर इन्हें court में application पाइल सबनी होगी तो ये दो conditions पूरी कर दें तो ये court में eligible हैं कि ये application फाइल कर सकते हैं ती पार्ट देखते हैं matters which the court would consider while making a decision on the above application तो court जो है वो cancellation का order सिरफ तब देगी when the court is satisfied about one of the two thing उसमें से पहले चीज़ तो ये है कि या तो कुछ facts ऐसे थे जो shareholders से withheld किये गए चुपाए गए और अगर वो shareholders को बताये जाते तो फिर special resolution पास ना होती तो एक तो ये factor है दूसरा अगर ये नहीं है तो दूसरा factor ये कि ये प्रूफ कर दिया जाए court की satisfaction के मताबग कि variation in rights जो हुई है वो unfairly prejudice करेगी यानी unfairly detrimental होगी harmful होगी उन shareholders के लिए जिस class को applicant represent कर रहे है which is once again class B तो ये दो में से कोई एक perspective ऐसा होना चाहिए जिस पर आप court को satisfy कर दें तो court जो है वो order of cancellation देदेगी That's all for today, have a good day कि आप, वो ख एक सबस्क्सक्ड़र से कर दो कर दें I have a good day कि झाप एक, शो, थाप जँ़र को रहे हो सकता है जऑर कि प्रूइच कि वो था प्रूबर से कर दो घप जए कि बावान से किएस्ट कर दो होगी कि आपूए होगी झाल झाल